नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में। एंड गाइस, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं CHEMISTRY का एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक। स्पेशली यहाँ से आपके पास ऑलवेज क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो आपके पास बेसिक कंसेप्ट हैं आपके पास CHEMISTRY के। फॉर एग्जांपल मोल हो गया, मोल कंसेप्ट हो गया, एवोगैड्रो नंबर हो गए। अगर आप प्रीवियस ईयर के दो तीन साल के पेपर देखोगे तो आप पाओगे कि जहाँ पे जो CHEMISTRY से रिलेटेड सेक्शन आपके पास अवेलेबल है तो वहाँ पे आपके पास कुछ मोल से रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं। आपको नंबर ऑफ मोल्स कैलकुलेट करने हैं, समटाइम आपके पास यूनिट्स अवेलेबल होते हैं एंड काफ़ी कंफ्यूजन होता है स्टूडेंट्स का मोल कंसेप्ट में। ओके, तो यहाँ पे आपके पास कुछ इंपॉर्टेंट फॉर्मूलेज हैं, इनको आप ज़रूर रिमेंबर कीजिएगा क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एंड अगर हम मोल के ऊपर चलते हैं तो गाइज इनका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एंड नेक्स्ट हमारे पास आता है मोल कंसेप्ट, जो कि आज का हमारा टॉपिक है। एंड इसके बाद हम इसके न्यूमेरिकल्स करेंगे जो कि प्रीवियस ईयर पेपर्स में आए हैं। एंड, uh, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो आज होने वाली है। तो मोल क्या है आपके पास? आपको पता है मोल यानी एवोगैड्रो नंबर, यानी it contain six point zero two into ten raised power twenty two atom और मॉलिक्यूल, आप इसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। मोल, तो ये तो आपके पास यहाँ पे शॉर्ट ट्रिक इन्होंने बनाई हुई है। जैसे आपके पास मास है तो अगर वन मोल के साथ आप मल्टीप्लाई करते हो नंबर्स को तो आपके पास उसका मास भी आ सकता है। मास को अगर आप डिवाइड करते हो तो आपके पास मोलर मास आ जाएगा। तो कुछ टर्म्स हैं जो कि आपके पास यहाँ पे गिवन है, जो कि इन फॉर्मूले को आपके पास रिप्रेजेंट करती है। ओके, तो अगर हम क्वेश्चंस के ऊपर चलते हैं तो आपको ज़्यादा अंडरस्टैंडेबल होगा कि आखिरकार किस तरह से यहाँ पे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ओके, तो इनको आप याद रख लीजिए। अगर मास निकालना होगा तो atomic mass upon Avogadro number and molecules निकालने होंगे तो मॉलिक्यूलर मास हो जाएगा। एंड वॉल्यूम आपके पास 22.4 लीटर होता है स्पेशली। एंड मॉलिक्यूलर फार्मूला आपके पास एम्पेरिकल फार्मूला इंटू एन हो जाएगा। एंड वेयर मॉलिक्यूल जो आपके पास एन है वो आपके पास molecular mass upon empirical formula होता है। मोलैरिटी आपके पास वही उसकी definition, number of mole of solute dissolve in per litre of the solution. And molarity equation आपके पास M one V one is equal to M two V two. Okay, so चलिए क्वेश्चंस के ऊपर चलते हैं। सबसे पहले which of the following weight least, यहाँ पे आपके पास कुछ कंपाउंड्स के नाम दिए गए हैं, आपको बताना है कि सबसे कम वेट किसका होगा यहाँ पे। अब देखिए काफ़ी देखने में इजी लगता है बट काफ़ी कंफ्यूजिंग है अगर आपके कंसेप्ट क्लियर नहीं है तो। फर्स्ट को देखते हैं, 2.0 gram mole of C O two.
अब आपके पास 2.6 ग्राम है, बट इन्होंने टर्म यूज़ की है मोल। जब मोल के ऊपर बात चली जाती है तो वन मोल में आपके पास होते हैं वन एवोगैड्रो, यानी six point zero two into ten raise to power twenty three. Okay, and इसका आपके पास मॉलिक्यूलर वेट कितना होता है अगर आप बात करोगे तो, तो जो ऑक्सीजन है उसका atomic number eight, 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 sixteen यानी थर्टी टू, एंड इसका आपके पास ट्वेल्व यानी फोर्टी फोर ये आपके पास हो जाता है। एंड वन जब टू ग्राम मोल है आपके पास तो टू ग्राम मोल जो है रिप्रेजेंट कर रहा है आपके पास कि इसके टू मोल मॉलिक्यूल्स हैं आपके पास। It mean आपके पास यहाँ पे टू अवेलेबल हैं, तो 88 ग्राम जो है इसका आपके पास वेट हो जाएगा फर्स्ट का कितना, 88 ग्राम इसका वेट है। नेक्स्ट क्या है हमारे पास, zero point one mole of sucrose, yes zero point one mole of sucrose. अब सुक्रोज का आपके पास यहाँ पे मॉलिक्यूलर वेट कितना होगा, तो इसका मॉलिक्यूलर वेट काफ़ी ज़्यादा आएगा, बट इन्होंने पूछा है सबसे कम किसका होगा, तो यहाँ पे पॉइंट है तो ये काफ़ी कम होगा आपके पास। सो आप इसके साथ मल्टीप्लाई करके इसका आंसर निकाल सकते हैं। आपके पास इसका थर्टी फोर पॉइंट टू आएगा। फिर आता है वन ग्राम ऑफ कैल्शियम, तो वन ग्राम एटम है आपके पास, तो एक कैल्शियम या वन ग्राम कैल्शियम का आपके पास कितना वेट होता है, फोर्टी ग्राम। नेक्स्ट आपके पास है one point five mole of water, यानी आपके पास हाफ मोल है वाटर के। वन मोल वाटर का कितना होता है, H two O, sixteen and eighteen, and अगर हाफ हो जाएगा तो एटीन में से और हाफ लगेगा नाइन, कितना हो गया आपके पास ट्वेंटी सेवन। तो लीस्ट किसका आया आपके पास one point five mole of water का। ओके, इस तरह से हम आपको केवल टर्म्स याद रखने कि दिया क्या है, दो ग्राम नहीं देखना है। हो सकता है समटाइम इसको कर लें कुछ, बट ये देखिए कि यहाँ पे कितना बड़ा मॉलिक्यूल है आपके पास। जब इसका आपके पास मॉलिक्यूलर वेट आएगा तो उसका पॉइंट वन परसेंट भी काफ़ी ज़्यादा होगा आपके पास। तो ये जो है आपके पास यहाँ पे इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट हमारे पास which of the following has maximum number of atom. अब यहाँ पे आपको बताना है कि मैक्सिमम नंबर ऑफ एटम किसमें अवेलेबल है। तो मैक्सिमम नंबर ऑफ एटम किसमें अवेलेबल है यहाँ पे। अब नंबर ऑफ एटम्स कैसे निकालते हैं हम, आपको पता है वन मोल में कितने नंबर ऑफ एटम होते हैं हमारे पास, six point zero two into ten raise to power twenty three. Okay, one mole के अंदर इतने एटम होंगे या इतने अगर आपके पास मॉलिक्यूल है तो इतने आपके पास मॉलिक्यूल्स होंगे। बट यहाँ पे आप देखिए वाटर है, water mean H two O, एच टू ओ में हमारे पास कितने एटम प्रेजेंट हैं? टू एंड थ्री। तो ये सभी आपके पास ये भी सिक्स पॉइंट ज़ीरो टू, ये भी सिक्स पॉइंट ज़ीरो टू होंगे। इट मीन आपके पास जो एवोगैड्रो नंबर है एंड आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा थ्री के साथ। जो भी वैल्यू आपके पास आएगी उतने इसमें आपके पास एटम प्रेजेंट होंगे। अगर हम बात करेंगे ओ टू की, तो ओ टू के आपके पास सिक्सटीन है यहाँ पे। इट मीन आपके पास टू मॉलिक्यूल हैं ऑक्सीजन के, ओके, एंड सिक्सटीन ग्राम जो है यहाँ पे आपके पास अवेलेबल है। तो ओ टू का मॉलिक्यूलर वेट कितना होता है? थर्टी टू। इट मीन आपके पास केवल हाफ प्रेजेंट है। इट मीन पॉइंट फाइव आपके पास प्रेजेंट है। सो आपको पॉइंट फाइव को मल्टीप्लाई करना है किसके साथ? एवोगैड्रो नंबर के साथ इंटू टू, ओके। यहाँ पे आपके पास ये बनेगा। यहाँ पे आपके पास एटीन था, तो वा, वाटर मॉलिक्यूल का एक का एटीन होता है वेट, तो one into Avogadro number into two. मैं यहाँ पे पूरा six point zero two into ten twenty three नहीं लिख रहा हूँ, ओके। तो इस तरह से आप इन सभी का कैलकुलेट करोगे, इसका भी आप इसी तरह कैलकुलेट करोगे। ये काफ़ी कम वैल्यू आपके पास बनेगी। क्यों? क्योंकि 4.4 ग्राम है आपके पास, ओके। एंड जब आप इसको करोगे तो ये आपके पास point one into A into कितने आपके पास थ्री करके यहाँ पे आ जाएगा, ओके। यहाँ पे भी आपके पास थ्री आएगा क्योंकि एच टू ओ में आपके पास थ्री प्रेजेंट है। एंड अगर आप इसको देखोगे तो इसका तो इतना सिक्सटीन होता है, यानी one into A into four. तो सबसे बड़ी वैल्यू कौन होगी आपके पास? ये वाली। तो राइट आंसर कौन सा होगा? सिक्सटीन जी, ओके। एंड इस क्वेश्चन को रहने दीजिए। And which of the following contain more molecule, यहाँ पे भी सेम क्वेश्चन है आपके पास, कौन सा जो है आपके पास सबसे ज़्यादा मॉलिक्यूल जो है वो कंटेन कर रहा है। तो इस क्वेश्चंस को भी आप ऊपर वाले क्वेश्चंस की तरह ही करोगे एंड यहाँ पे आपके पास राइट आंसर आएगा दिस. अब काफ़ी इजी है, थोड़ा सा मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ। One gram of C O two, one C O two का वेट कितना होता है आपके पास? Forty four. एन टू का कितना होता है आपके पास? इसका सेवन, तो fourteen and twenty eight. And इसका कितना होगा आपके पास? सिक्सटीन। इसका कितना होगा आपके पास? टू। तो ऑब्वियस सी बात है आपके पास कितना बन जाएगा इसका। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो वन ग्राम, इसका वन ग्राम आपके पास प्रेजेंट है, ओके। तो यहाँ पे एच टू है आपके पास हाइड्रोजन। एंड अगर आपके पास हीलियम होता तो हीलियम का आपके पास टू एटॉमिक नंबर, इसका फोर बन जाता है आपके पास। तो यहाँ पे आपके पास टू बन रहा है, तो यानी हाफ प्रेजेंट है यहाँ पे। तो इसमें सबसे ज़्यादा मॉलिक्यूल प्रेजेंट होंगे, हाफ, हाफ प्रेजेंट है, ओके। सो यहाँ पे सबसे ज़्यादा एंड इनकी वैल्यू काफ़ी कम है। एंड नेक्स्ट हम चलते हैं the total number of atom in 0.5 gram of N H three. आपके पास यहाँ पे 0.5 ग्राम एन एच थ्री गिवन है एंड आपको बताना है कि कितने नंबर ऑफ एटम जो है इसमें प्रेजेंट होंगे, ओके।
तो total number of hydrogen atom या एटम इन 8.5 NH3 में कितने आपके पास प्रेजेंट होंगे। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो आपके पास एन एच थ्री प्रेजेंट है, ओके। तो इतना आपके पास प्रेजेंट है। एन एच थ्री का आपके पास एटॉमिक वेट कितना है, तो हम फार्मूला यूज़ करेंगे mole of N H three कितना आएगा eight point five upon seventeen, this will be equal to zero point five जो यहाँ पर आपके पास ये हो जाएगा, ओके। एंड आपके पास यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट फाइव जो है मोल जो है इतने प्रेजेंट हैं यहाँ पे, यानी हाफ आप रख सकते हैं, हाफ जो है यहाँ पे प्रेजेंट है आपके पास। तो आपको एटम कैलकुलेट करने हैं, वो ही आपके पास फार्मूला लगेगा, इंटू टोटल कितने हैं थ्री, आपके पास कितना आएगा नाइन पॉइंट ज़ीरो या nine point zero three into ten power twenty three, okay. काफ़ी इजी क्वेश्चन था। फिर टर्म आती है एम्पेरिकल फार्मूला ऑफ सुक्रोज। तो सुक्रोज का जो फार्मूला है वो ही आपके पास इसका एम्पेरिकल फार्मूला आपके पास रहेगा, ओके। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन अगर आप देखोगे तो आपके पास यहाँ पे पूछा गया है सिग्निफिकेंट फिगर, बट यहाँ पे माइनस टर्म यूज़ हुई है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो बेसिकली आपके पास 1.2 जो है इसका आंसर बनेगा आपके पास, क्योंकि जो आपके पास ये वाली टर्म है इसमें आपके पास अप्रॉक्सीमेटली 3.1 आएगा, यानी टू सिग्निफिकेंट फिगर यहाँ पे आपके पास है, ओके। एंड यहाँ पे आपके पास थ्री सिग्निफिकेंट फिगर है। So up to first decimal place after round off. So यहाँ पे जब इसको माइनस करेंगे तो 1.2 जो है आपके पास यहाँ पे आंसर बनेगा। नेक्स्ट है हमारे पास, तो ये क्वेश्चन टैट में आया था गाइज, तो देख लीजिए कहाँ कहाँ से क्वेश्चन उठाए जाते हैं। काफ़ी कंफ्यूज थे कि आखिरकार ए एम यू होता क्या है, इसको किस तरह से सॉल्व करना है। सो, पहले ऊपर वाले क्वेश्चन को देख लेते हैं। The number of atom of oxygen present in 11.2 litre of ozone at a normal temperature and pressure. तो यहाँ पे आपसे पूछा गया है कि नंबर ऑफ एटम कितने होंगे आपके पास oxygen present in 11.2 litre of ozone. तो ओजोन का फार्मूला ओ थ्री होता है, यानी तीन आपके पास ऑक्सीजन होगी यहाँ पे। तो it mean आपके पास जो वन होगी ओजोन उसमें कितना होगा आपके पास 22.4, ओके, फुल यानी जो आपके पास वन लीटर आप मान सकते हैं या वन लीटर नहीं आप वन मोल मान सकते हैं। वन मोल में आपके पास इतना प्रेजेंट होता है वॉल या जो वॉल्यूम या लीटर में प्रेजेंट है।
It mean जो टोटल ओ थ्री है उसमें आपके पास कितना है? Twenty two point four litre and this will be equal to six point zero two two into ten raise to power twenty three. Okay, अब यहाँ पे आपके पास कितना प्रेजेंट है? इलेवन पॉइंट टू लीटर जो है आपके पास प्रेजेंट है। सो ये स्पेशली हाफ प्रेजेंट है आपके पास, कितना? हाफ, कितने का? Six point zero two into ten raise to power twenty three का जो है आपके पास यहाँ पे हाफ प्रेजेंट है। सो यहाँ पे नंबर ऑफ एटम्स ही आपसे पूछे गए अगेन, तो आपको अगेन इसको मल्टीप्लाई करना होगा थ्री के साथ। तो जब आप इसको थ्री के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो आप यहाँ से इसको कैंसिल भी कर सकते हैं, आपके पास three point zero one something ये यहाँ पे आपके पास बन जाएगा and three into three nine आपके पास हो जाएगा, तो नाइन पॉइंट थ्री। सो सी जो है आपके पास राइट आंसर है। ओके, जब आपके पास नंबर ऑफ एटम पूछे हो तो जैसे ओ थ्री है आपके पास, तो यहाँ से थ्री ले लीजिए, एवोगैड्रो नंबर ले लीजिए एंड कितनी कंसंट्रेशन आपके पास अवेलेबल है। जैसे यहाँ पे है तो ये पॉइंट फाइव है आपके पास। ओके, या आप इसको अगर ऐसे नहीं लिखना चाहते तो आप इसको वन अपॉइंट टू करके भी लिख सकते हैं एंड ईजी आपके पास ये क्वेश्चन हो जाएगा। नेक्स्ट टाइम हमारे पास आती है ए एम यू. तो ए एम यू रिप्रेजेंट करता है आपका एटॉमिक मास यूनिट। जैसे कि हीलियम को ही एग्जांपल लेते हैं तो वन हीलियम किसके बराबर होता है हमारे पास? फोर ग्राम के। ओके, क्योंकि आपके पास हीलियम टू तो फोर ग्राम जो है यहाँ पे आपके पास हीलियम हो जाएगा। तो यहाँ पे हीलियम एटम है तो फोर ग्राम, ग्राम से पहले इसकी टर्म जो थी एटॉमिक मास यूनिट हुआ करती थी। फिर उसके बाद हम इसको वन या फोर ग्राम भी हम इसको कह सकते हैं, दोनों एक ही बात है। One hydrogen is equal to four A M U and in gram वो आपके पास फोर ग्राम हो जाता है। तो अब आपके पास इजी हो गया होगा, अगर आप इसको ग्राम में कन्वर्ट करेंगे तो one zero four and one hydrogen का आपके पास जो एटॉमिक वेट है वो कितना होगा, इसका एटॉमिक नंबर टू है तो इसका वेट आपके पास फोर हो जाएगा। सो दिस, सो इसको कैंसिल कर लीजिए, ट्वेंटी सिक्स जो है आपके पास यहाँ पे इसका आंसर ईजिली वे में आ जाएगा। Okay and guys next question भी आपके पास इसी तरह के हैं। जैसे नेक्स्ट को देखते हैं तो number of molecule present in drop of water. एक ड्रॉप है आपके पास वाटर की जिसका वेट कितना है zero point zero one eight gram. तो आपको उसमें number of water molecule calculate करने हैं यहाँ पे। तो वन या जो आपके पास एटीन ग्राम होता है, वाटर की बात कर रहे हैं तो H two O eighteen gram इसका वेट होता है टोटल। तो एटीन ग्राम में आपके पास six point zero two into ten raise to power twenty three molecule जो है प्रेजेंट होते हैं। तो आपको कितने में से निकालने हैं, तो आपके पास एवोगैड्रो नंबर अपॉन एटीन इसका मॉलिक्यूलर वेट है एंड आपको पॉइंट ज़ीरो वन एट में से निकालने हैं। ओके, तो इजीली आपके पास टर्म आ जाएगी six point zero two into ten raise to power twenty.
सो सी जो है आपके पास इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट आपके पास है थर्टी फोर पॉइंट टू, ये क्वेश्चन TGT में आया था। वो thirty four point two gram of sucrose and are dissolve in ninety gram of water in a glass, the number of oxygen atom in the solution. तो आपके पास इतने जो हैं आपके पास हमने सुक्रोज डिजॉल्व की है किसमें, वाटर में। तो वाटर जो है आपके पास नाइन्टी ग्राम है यहाँ पे, तो आप यहाँ से इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं कि कितने जो है वहाँ पे जो ऑक्सीजन एटम है वो प्रेजेंट हो सकते हैं, कितने हो सकते हैं। चलिए सबसे पहले सुक्रोज़ की बात करते हैं। तो सुक्रोज़ में आपके पास होगा three point two gram of sucrose, तो कितने आएँगे आपके पास, एवोगैड्रो नंबर लिख देता हूँ मैं, ए के साथ रिप्रेजेंट कर देता हूँ, इंटू कितना ग्राम आपने डिजॉल्व किया, thirty four point two gram, and जो आपके पास इसका मॉलिक्यूलर वेट है वो आपके पास होता है three forty two, okay. And एक में कितने प्रेजेंट होते हैं आपके पास, इंटू इलेवन के साथ हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास ये बनेगा six point zero two into ten raise to power twenty three, जो है यहाँ पे आपके पास इसका आंसर आ जाएगा, ओके। आपके पास यानी कितने प्रेजेंट होंगे, six point zero two into ten raise to power twenty three oxygen atom जो है इसने डिजॉल्व किए हैं। अब बात करते हैं ऑक्सीजन की, तो ऑक्सीजन में कितने होंगे हमारे पास, नाइन्टी में कितने प्रेजेंट होंगे हमारे पास, इतने जितने हमारे पास आएँगे उसे एवोगैड्रो के साथ मल्टीप्लाई करेंगे and this will be also equal to three point zero one into ten raise to power twenty four, जो ये हमारे पास यहाँ पे वैल्यूज़ बन जाएगी, ओके। सो यहाँ पे एक वैल्यू हमारे पास आ गई एंड uh, अगर हम दूसरी वैल्यू की बात करते हैं जो कि हमारे पास ऊपर थी six point six two into ten raise to power twenty three जो कि ऊपर आई थी, प्लस किसमें ऐड करेंगे three point zero one into ten raise to power twenty four जो कि हमारे पास ऊपर आया था। तो यहाँ पे अब ये टर्म डिफरेंट है, अगर ये सेम होगी तो हम इनको सॉल्व कर पाएँगे। तो हम क्या करेंगे, डेसिमल को इस तरफ ले जाएँगे and six six two into ten raise to power twenty four कर देंगे इसको, plus three point zero one into ten raise to power twenty four. अब आपके पास ये टर्म कॉमन हो गई है, ओके। तो यहाँ पे आप इसको ईजिली ऐड कर पाओगे, आपके पास बनेगा three point six seven into ten raise to power twenty four, okay. So C जो आपके पास राइट आंसर है। एंड ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, one mole of methane contain. अब अगर आपके पास वन मोल ऑफ मीथेन है तो उसमें कितने आपके पास यहाँ पे नीचे ऑप्शंस इन्होंने दिए हुए हैं, तो जो आपके पास वन मोल ऑफ मीथेन है उसमें हमारे पास कौन कौन सी टर्म जो यहाँ पे सही होगी। तो आपके पास जो वन मोल ऑफ मीथेन है यानी सी एच फोर, इसमें आपके पास six point zero two into ten raise to power methane molecules present है, ओके।
नंबर ऑफ़ एटम आप कैलकुलेट नहीं कर पाओगे डायरेक्टली। ओके, अब यहाँ पे इसका टोटल वेट कितना है आपके पास, इसका वेट है आपके पास ट्वेल्व प्लस फोर सिक्सटीन, यानी ट्वेल्व ये है आपके पास एंड फोर ग्राम जो है आपके पास हाइड्रोजन है। Four gram of hydrogen atom सही है and one point methane molecule ये भी गलत है, थ्री पॉइंट ज़ीरो एट कार्बन ये भी गलत है, तो बी जो है आपके पास यहाँ पे राइट आंसर। ओके, तो गाइज़ ये video specially TGT and TET दोनों के लिए ज़रूरी है। आपको mole concept, number of moles calculate करना आने चाहिए, तो इसलिए मैंने ये वीडियो आपके लिए बनाई है। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, have a nice day.